हेलो दोस्तों, तो आज हम लोग बात करेंगे Mixer Grinder India में सबसे टॉप बेस्ट फाइव कौन से हैं। हम लोग जाएंगे क्या वाटेज अपने घर के लिए लेना चाहिए, कितने जार वाला Mixer Grinder लेना चाहिए और सबसे आखिर चीज़ है कौन से ब्रांड का mixer लेना चाहिए। तो चलो चलते हैं अपनी रिसर्च की तरफ। मैं हूं महेश, TrekBook India से, और 30 साल आर एन डी में काम करने के बाद में मैंने रिटायरमेंट लिया जल्दी, सो that मैं मेरा सुंदर देश देख सकूं। तो पहली बात है, डेटा के ऊपर मैं ज़्यादा विश्वास करता हूँ, रिसर्च एंड डेवलपमेंट से हूँ तो, तो आपको दिखाना चाहता हूँ कि सबसे ज़्यादा बिकने वाला जो Mixer Grinder अपने इंडिया में है वो अराउंड 500 टू 550 वाट है। आप देख सकते हैं परसेंटेज वाइज सबसे ज़्यादा उसका कवरेज है इंडिया में। उसके बाद में 750 watt and above up to 1000 watts और 1000 वाट्स और अबव सबसे कम मार्केट शेयर है। ठीक है, ये 2020 का डेटा है ईयर। तो अब देखते हैं अगर आपके घर में कंपैरेटिवली से कम लोग हैं तो आपको 750 वाट या बिलो Mixer Grinder चलेगा। जनरली ये बहुत ही आसानी से डिप्स, चटनीज, प्यूरीज, सूप्स और स्मूथीज, मिल्कशेक और जनरल ग्राइंडिंग वर्क इसके लिए बहुत अच्छा हो जाता है। बट अगर आपके घर में सपोज़ स्पेसिफिकली Dry मसाले आप खुद बनाते हैं, मीन्स मार्केट से बाई नहीं करते, आप फ्रेश Dry मसाले बना के उसके बाद में आपका प्यूरी या कुछ जो कुछ आपको घर में कुकिंग करना है वो करते हैं, ओके, Dry मसाला ज़्यादा पीसते हैं, तो उस, उस, उस टाइम आप 750 वाट के above around 1000 watt mixer grinder select कीजिए, क्योंकि जितना पावर अच्छा रहेगा उतना आपके Dry मसाले अच्छे बनेंगे। ओके, बाकी तो जनरल काम जो है ये पेस्ट बनाना या राइस या डोसा बैटर बनाना, ये दोनों mixer में आसानी से हो जाता है। बट ज़्यादा पावरफुल मोटर आप लेंगे तो क्या हो जाएगा, आपको अगर आइस क्यूब क्रशिंग करना है सपोज़, या Dry मसाले जो रहते हैं वो हार्ड रहते हैं, या हल्दी के आपको हल्दी का पाउडर बनाना है, तो उस टाइम आपका हायर पावर का Mixer Grinder ज़्यादा अच्छा काम करेगा। अब आते हैं जार्स पे। तो आप देख सकते हैं कि टिपिकली सभी Mixer Grinder में Chutney Jar तो रहता ही है, ये 300 ml to 500 ml capacity का रहता है। उसके बाद में एक Dry ग्राइंडिंग जार आता है जिसमें आप सब Dry काम कर सकते हैं, तो ये भी 1 लीटर टू 1.2 लीटर तक आता है। इसके जो ब्लेड्स है स्पेसिफिकली अलग डिज़ाइन किए रहते हैं फॉर Dry ग्राइंडिंग, वो मैं बाद में आपको बताऊंगा। और फिर आता है एक wet ग्राइंडिंग जार, ये नॉर्मली 1 टू 1.5 लीटर कैपेसिटी का रहता है। और एडिशनल कुछ mixer के मॉडल में स्पेसिफिकली नॉट ऑल मिक्सर्स आता है 1.5 लीटर का जूसर या ब्लेंडिंग जार। तो आप अगर ज़्यादा से मिल्क शेक बनाते हैं, प्रोटीन शेक बनाते हैं, फ्रूट जूसेस बनाते हैं, तो डेफिनेटली आपके लिए ये जूसिंग बार, जूसिंग का जार होना ज़रूरी है। अब मैं ये दिखाना चाहता हूँ डेटा में क्यों दिखा रहा हूँ, क्योंकि ट्रेंड्स बदलते रहते हैं सालों से, ये ध्यान में रखिए। जो ब्रांड 2020 में देखिए बजाज का जो ब्रांड था सबसे ज़्यादा बिक रहा था, उसके बाद में प्रीति वाला था, उसके बाद में फिलिप्स है, उसके बाद में महाराजा है, उसके बाद में बटरफ्लाई है। ये 2020 का सिचुएशन है मार्केट शेयर वाला, ठीक है। ये डेटा जहाँ से लिया है मैंने अभी आजकल वहाँ मैं सोर्स डालता हूँ इन्फॉर्मेशन के लिए। उसके बाद में देखिए कि ये 2023 का डेटा मुझे मिला है, तो आप देख सकते हैं कि बजाज इलेक्ट्रिकल स्टील नंबर वन पे है, प्रीति भी नंबर दो पे है, उसके बाद में प्रेस्टीज नंबर सिक्स से नंबर थ्री पे आ चुका है और ओरिएंट इलेक्ट्रिक चार नंबर पे आ चुका है। ओके, अब क्या है कि इनका जो डेटा मुझे मिला है 61% डेटा का बाइफर्केशन मेरे पास नहीं है, तो कमेंट करना मुश्किल है। लेकिन जस्ट मैं दिखाना चाहता हूँ कि भैया यहाँ देख सकते हैं आप, जैसे टी टी के प्रेस्टीज नंबर छः से नंबर थ्री पे आ गया है तीन साल में। तो ब्रांड्स जैसे उनके मॉडल इंप्रूव करते हैं वैसे ब्रांड भी इम्प्रूव होते रहते हैं। तो ये ध्यान में रखिए कि इसके लिए ये देखना जरूरी है कि 2024 में इस साल कौन सा ब्रांड अच्छा चल रहा है, तो उसके हिसाब से मैंने ये चार्ट बनाया हुआ है। तो अभी हमने देखा कि मैं वैरायटी ले रहा हूँ उसमें स्पेसिफिकली डिस्कशन के लिए 500 वाट वाला Mixer Grinder जो बेसिकली सबको, जो सबके घर में मिनिमम होना चाहिए। उसके बाद में आता है 750 वाट का, थोड़ा ज़्यादा पावरफुल अगर किसी को चाहिए। और जैसे मैंने मैंने बताया कि Dry ग्राइंडिंग वगैरह ज़्यादा होता है तो 1000 वाट वाला। तो हम लोग क्या करेंगे, 500 वाट से शुरू करेंगे। देखिए 500 वाट के दो मॉडल, ये पांचों मॉडल देखिए हाईएस्ट सेलिंग मॉडल है इंडिया में, ये ध्यान में रखिए। तो पांचों मॉडल अच्छे हैं। अब उसमें से मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कौन सा मॉडल ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो 500 वाट वाला अगर बेसिक देखा जाए तो बजाज जी एक्स वन, ये घर मेरे घर में भी है, मैं सालों से यूज़ कर रहा हूँ। थोड़ी कुछ दिक्कत है बट ओवरऑल ठीक ठाक है। और लाइफ लॉन्ग वाला पावर प्रो, ये दोनों 500 वाट मॉडल मॉडल है। उसमें से मैंने पावर प्रो क्यों उसका नंबर वन दिया है रैंकिंग, वो ध्यान में रखिए। ये सिर्फ बारह सौ रुपये में आपको आ रहा है ऑफर प्राइस में। अगर देखें तो इसके 54,000 के ऊपर रिव्यूज़ अवेलेबल है। तो ज़्यादा रिव्यूज़ इसका मतलब ये रहता है कि ज़्यादा लोग इसको पसंद करते हैं, ज़्यादा कमेंट करते हैं। ओके, अराउंड ये 3000 के आसपास बिकता है महीने का। ये सभी मॉडल्स, वन बॉश का, लाइफ लॉन्ग वाला, बजाज वाला और ये प्रेस्टीज वाला, ये सभी मॉडल्स 3000 प्लस बिकते हैं एक महीने में। पाँच सौ वाट मॉडल, पाँच सौ वाट वाला मॉडल है जैसे मैंने बताया। और इसमें एक है कि इसमें जो जार है, Dry jar, normally one litre का आता है, तो इसमें 1.25 लीटर वाला आ रहा है। और जो चटनी का जार है ये जनरली 0.3 लीटर वाला रहता है, यहाँ ये 0.5 लीटर का दे रहे हैं। तो बड़े जार दे रहे हैं, ध्यान में रखिए। ये 500 वाट कैपेसिटी है, इसके रिव्यूज़ काफ़ी हाई है और प्राइस सबसे लोएस्ट है। तो इसके लिए ये मेरे रैंक में आता है नंबर वन पे फाइव हंड्रेड वाट के मॉडल्स में। अच्छा, इसमें क्वाड्रा फ्लो टेक्नोलॉजी उन्होंने बोला है। ऑब्वियसली ये मोटर कूल करने के लिए सभी Mixer ग्राइंडर्स में कुछ ना कुछ टेक्नोलॉजी रहता है, जैसे यहाँ दिखा है एडवांस्ड एयर वेंटिलेशन। ओके, तो सभी मिक्सर्स में जो मोटर होती है गर्म होती है, उसको ठंडा करने के लिए कुछ ना कुछ तो टेक्नोलॉजी रहती है, तो नाम दे देते हैं कुछ तो, और कुछ तो थोड़ा बहुत पेटेंटेड टेक्नोलॉजी भी रहता है हमेशा। तो ये हो गया 500 वाट वाला। अगर आपको 750 वाला मॉडल चाहिए, 750 वाट वाले दो मॉडल मैंने सिलेक्ट किए हैं। एक है प्रेस्टीज आयरिस प्लस और दूसरा है फिलिप्स का 7756 मॉडल, HL7756 मॉडल। ठीक है, आप देख सकते हैं कि ये सबसे हाईएस्ट सेलिंग मॉडल है फिलिप्स वाला इंडिया में। ये सभी देखा हमने 3000 प्लस बेचे जाते हैं एक महीने में, तो ये 5000 प्लस बिकता है, तो डेफिनेटली ये हाईएस्ट है। इसके भी रिव्यूज़ आप अगर देखेंगे 31,000 प्लस रिव्यूज़ है, 4.1 स्टार रेटिंग है, 750 वाट इसका पावर है। हाँ, यहाँ एक है कि इसकी 2 साल की वारंटी है। यहाँ हमने देखा ये लाइफ लॉन्ग और बजाज में 1 साल की वारंटी वो लोग देते हैं, बाकी सभी Mixer ग्राइंडर्स में 2 साल की वारंटी आ रही है। ओके, इसके नंबर ऑफ जार कितने हैं? 3 जार दे रहे हैं। छोटा वाला चटनी वाला जो है 0.3 लीटर का है, Dry वाला है 1 लीटर का है और वेट वाला है 1.5 लीटर का। इसके अंदर ये ब्लेंडर जार नहीं दे रहे हैं, यहाँ भी ब्लेंडर जार नहीं है। और लीड लॉक सिस्टम किसी भी Mixer Grinder में अवेलेबल नहीं है, वो देख सकते हैं, सिर्फ बॉश के Mixer Grinder में लीड लॉक सिस्टम अवेलेबल है। तो ये है फिलिप्स वाला। अगेन ये अराउंड 3700 रुपये में आ रहा है एज ऑफ अगस्त 2024। तो प्राइस भी काफ़ी बैलेंस दे रहे हैं ये लोग। Okay, comparatively Prestige Iris plus अगर देखा जाए तो ये थोड़ा सा सस्ता है, 3200 रुपये में आपको आ रहा है। आ, इसमें ब्लेंडर जार भी वो दे रहे हैं, ये ध्यान में रखिए। ओके, इसके भी देखिए 20,000 प्लस रिव्यूज़ है, ये भी अच्छा मॉडल है, मैंने सिलेक्ट किया हुआ। तो इसमें एक एडवांटेज क्या है, कम प्राइस है और उसके अंदर आपको एक जूसर का सेपरेट जार भी मिल रहा है। और जूस एक्सट्रैक्टर जो है उसमें एक उन्होंने एक आ, क्या बोलते हैं उसको, एक मेश दिया हुआ है जो जूस और पल्प दोनों को सेपरेशन करता है, तो ये भी अच्छी बात है। तो अगर थोड़ा सा प्राइस का भी है और आपको स्पेसिफिकली एक जूसर चाहिए स्पेसिफिक फंक्शन के लिए आपके घर में, तो definitely you can go for Prestige Iris plus, otherwise Philips is always good as you can see. अब आता है सबसे बेस्ट, सबसे बेस्ट, ओके, ये है बॉश का 4.3 स्टार का रेटिंग है, ये 1000 वाट वाला मॉडल है। ओके, तो अगर आपको ज़्यादा पावर चाहिए, Dry मसाले पीसने हैं, तो ये सबसे बॉश वाला अच्छा लगता है मुझे। ओके, अब इसमें क्या है, इसमें ब्लेंडर जार भी आता है और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है मेरे लिए कि ये लीड लॉक के साथ आता है। आप देख सकते हैं ये जो ऊपर का लीड रहता है जार को, तो इसको अगर लॉकिंग रहेगा तो जैसे मैं टोमेटो प्यूरी बनाता हूँ अभी मेरे बजाज के जी एक्स वन में, तो वो ढक्कन उड़ जाता है स्पेसिफिकली टोमेटो प्यूरी में। तो उसके लिए लॉकिंग लीड होना बहुत ही ज़रूरी है। तो ये है बॉश में, मुझे बहुत पसंद आया ये फीचर।
अब उनके पेटेंटेड टेक्नोलॉजीज़ है। ओके, छोटे छोटे वीडियोज़ में दिखा दूंगा। तो एक तो मैक्स जूस एक्सट्रैक्टर, अगेन इनका जो मेश सिस्टम है वो उन्होंने पेटेंट किया हुआ है, जिसके अंदर आपको जूस ज़्यादा से ज़्यादा एक्सट्रैक्ट हो जाएगा और उसका जो पल्प है वो पल्प ट्रैप हो जाएगा मेश के अंदर। इसका एक स्पेसिफिक सीव टेक्नोलॉजी उन्होंने पेटेंट किया हुआ है। Stone pounding technology for spices, तो ये क्या है ये भी मैं दिखा रहा हूँ आपको कि जैसे आप पुराने ज़माने में स्टोन लेके वो कूटते थे मसाले, तो उसका जो टेक्सचर रहता है ना मसालों का, वो सेम टू सेम नहीं रहता है। ओके, सभी मसाला एकदम सेम टेक्सचर का नहीं रहता है, कुछ पीसेस छोटे हो जाएंगे, कुछ बड़े हो जाएंगे और उसको एक स्पेसिफिक टेस्ट आ जाता है उसकी वजह से। और उसका आ, कटिंग से ज़्यादा उसके ऊपर एक पाउंडिंग इफेक्ट जो बोलते हैं ना, उसको मारने का इफेक्ट, वो ये ब्लेड स्पेसिफिकली देते हैं। तो इसके लिए स्पाइसेस बहुत अच्छे टेस्ट देंगे आपको और पुराने ज़माने का याद आपको आएगा। ये स्पेसिफिकली पेटेंटेड टेक्नोलॉजी है Bosch. Active flow breaker for batter. अब जब आप बैटर बनाते हो इडली के लिए, डोसा के लिए जब बैटर बनाते हो तो बैटर का प्रॉब्लम क्या हो जाता है कि मिक्सिंग अच्छी तरह से नहीं होता है। तो इन्होंने क्या किया, एक एक्टिव फ्लो ब्रेकर ऐड किया हुआ है उनके जार के अंदर, जिसके वो क्या होता है जैसे रोटेट होता है, वॉशिंग मशीन्स में भी ये रहता है, तो ये उसको टक्कर मारता है बैटर और सेंटर में ब्लेड की तरफ डायरेक्ट हो जाता है। तो ये टेक्नोलॉजी काफ़ी अच्छा लगा मुझे। तो बैटर का क्वालिटी आपका इंप्रूव होने वाला है, ध्यान में रखिए। ये पेटेंटेड टेक्नोलॉजी कोई भी Mixer Grinder में आपको नहीं मिलेगा। आखिर में मोटर ओवरलोड प्रोटेक्टर, तो ये बॉश में भी आ रहा है और ये बजाज में भी आ रहा है। ओके, तो बॉश के जो पेटेंटेड फीचर्स है वो मुझे काफ़ी पसंद है। Bosch is known for their patents. दुनिया में कहीं भी जाओ, बॉश का कोई भी प्रोडक्ट लो, उसमें पचास पेटेंट फाइल करके रखेंगे, क्योंकि उनका क्वालिटी भी है उसके हिसाब से। तो ये ध्यान में रखिए। ओके, तो ये ब्रीफ ओवरव्यू था मेरा। तो आ, आप ज़रूर बताएं मुझे कि ये रिव्यू आपको कैसा लगा और आपका Mixer Grinder लेने के लिए ये कितना हेल्प किया, ये भी मुझे कमेंट में बताइए। सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you so much and bye for now.